Hello friends, Suman's kitchen flavours में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की रेसिपी है Veg Biriyani. दोस्तों, Veg Biriyani में बहुत सारे लोगों का कंसेप्शन क्लियर नहीं है कि Veg Biriyani भी कुछ होती है, मगर I am sure कि अगर आप इस तरीके से Veg Biriyani बनाइएगा तो आप इसे बार बार बनाना पसंद करेंगे। तो आइए चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने एक हंडी में पानी गर्म किया है, उसमें मैंने डाला है नमक, एक चम्मच घी, तीन से चार लौंग, तीन से चार बड़ी इलायची, एक तेज़पत्ता और थोड़ा सा मीठा अत्र। अब इस पानी को ढक करके हमें तब तक पकाना है कि जब तक इसमें बॉयल ना आ जाए। इसमें मैंने थोड़ा एक चम्मच गुलाब पानी और एक चम्मच केवड़ा पानी भी डाला था। उसके बाद वहाँ पे मैंने एक घंटा पहले बिरयानी का चावल भिगो कर रख दिया है। ये लॉन्ग ग्रेन बासमती राइस है फ्रेंड्स। पानी उबल चुका है। उसके बाद मैंने इस चावल को इस पानी में डाल दिया है बॉयल होने के लिए। अब हम तैयार करते हैं अपने बिरयानी की वेजिटेबल्स, जिसके लिए मैंने यहाँ पे तेल गरम किया है कढ़ाई में। ये करीबन एक कप तेल होंगे कॉफ़ी मग से, और उसमें डाला है प्याज हमारे बरिस्ता के लिए, और प्याज में डाला था थोड़ा सा नमक, करीबन हाफ टेबल स्पून नमक। उसके बाद मैंने यहाँ पे आलू को दो हिस्सों में काट काट लिया है और इसमें थोड़ा सा केसरिया रंग और नमक मिलाकर इसको अच्छे से ढक करके फ्राई कर लिया है। हमें इसे तब तक पकाना है जब तक कि आलू थोड़े से नरम ना हो जाए, ये पक ना जाए। ये बिरयानी बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होती है फ्रेंड्स, आप इसे अपने घर पे ज़रूर बनाएं। फिर मैंने उसी तेल में डाल दिया है एक चम्मच ज़ीरा और एक तेज़पत्ता। अगर आप इस तरीके से अपने बिरयानी को घर पे बनाइएगा तो I am sure कि आप इसे बार बार बनाना पसंद करेंगे। उसके बाद मैंने उसी तेल में डाला है अपने गोभी को, गोभी और नमक को। उसके बाद इसे ढक करके पकाना है। फिर मैंने इसमें ऐड किए हैं बीन्स, फिर थोड़े से लंबे कटे हुए गाजर, और इन्हें हमें ढक ढक करके पकाना है। फिर मैंने इसमें डाला है क्यूब्स में कटे हुए कैप्सिकम, शिमला मिर्च और फिर हमारे पनीर, और इन्हें अच्छे से चला लेना है। फिर मैंने इसमें डाला है एक चम्मच, सॉरी दो चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट, दो चम्मच धनिया पाउडर। धनिया पाउडर इसमें मस्ट है फ्रेंड्स, इससे बिरयानी का फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है। एक चम्मच भरकर लाल मिर्च पाउडर, नमक और लाल मिर्च का पाउडर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लें। और उसके बाद मैंने इसमें डाला है करीबन तीन टेबलस्पून अमूल फ्रेश क्रीम। क्योंकि ये मटन भी नहीं है, इसमें चिकन भी नहीं है तो हमें एक मॉइस्चर चाहिए बिरयानी में, जो हम हमें हमें इस क्रीम से मिलेगी। फिर मैंने इसमें डाला है आधा चम्मच गरम मसाला, एक टेबलस्पून रोज़ वाटर एंड एक टेबलस्पून केवड़ा वाटर। थोड़ा सा मीठा अतर, करीबन दो तीन ड्रॉप। हमें इस सब्ज़ी को पकाते हुए इसमें हमें पानी को ऐड नहीं करना है फ्रेंड्स। जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने इसमें बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं किया है। फिर मैंने जो बेरिस्ता को बनाया था, प्याज तल, फ्राइड अनियंस को बना, तले थे, उसको मैंने इसमें डाल दिया है। साथ ही डाला है एक कप दही, फेटी हुई दही। और इसे तब तक पका ले जब तक कि ऑयल ऊपर ना आ जाए। ये देखिए हमारा ऑयल बहुत अच्छे से ऊपर आ चुकी है और हमारा वेजिटेबल्स भी हाफ कुक हो चुका है। अब हम करेंगे बिरयानी की लेयरिंग। और चावल मेरे पक चुके थे जिसे मैंने 80 परसेंट पका करके निकाल लिया था। पहले मैंने घी डाला है हंडी में, उसके बाद चावल की लेयरिंग की है, फिर डाला है सब्जियों को, वेजिटेबल्स को, उसके बाद गरम मसाला, फिर थोड़ा बरिस्ता, फ्राइड अनियंस, दूध। बिरयानी बनाते वक्त दोस्तों हाथ और कपड़े थोड़े गंदे हो ही जाते हैं। थोड़ा सा मीठा अतर, इसे करनी है लेयरिंग। फिर से चावल, हमारे कुक्ड वेजिटेबल्स। ये बिरयानी बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होती है फ्रेंड्स, आप इसे अपने घर पे ज़रूर बनाएँ। I am sure कि आप जब इसे बनाइएगा तो आप इसे बार बार बनाना पसंद करेंगे। मीठा अत्र, आलू, गरम मसाला, फिर से गया दूध। फाइनली मैंने इसमें डाला है दो चम्मच केवड़ा पानी और दो चम्मच गुलाब पानी। ये केसर भिगोया हुआ दूध थोड़ा सा, आप अगर चाहे तो केसरिया रंग भी डाल सकते हैं। और घी थोड़े से बी जेनरस, घी डालने के वक्त भी जेनरस, क्योंकि इसमें मॉइस्चर जो रहेगा वो घी और क्रीम से ही आएगी। इसका टेस्ट बिरयानी ड्राई नहीं होना चाहिए फ्रेंड्स, चाहे वो आप नॉनवेज बिरयानी बना रहे हों या Veg Biriyani बना रहे हों, बिरयानी में ड्राइनेस नहीं होना होनी चाहिए। और ये देखिए, इसे 20 मिनट दम देने के बाद मैंने इसे खोला है। इसका कलर बहुत ही बेहतरीन आया है और जितना सुंदर इसका कलर आया है, इसका टेस्ट भी उतना ही बढ़िया आया है।
आप इसे अपने घर पे ज़रूर बन, बनाएं, अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर करें। मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपने मेरी कौन सी रेसिपीज़ को ट्राई किया है। अगर आप अभी भी मेरे चैनल के साथ नहीं जुड़े हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें और ऐसे ही मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करते रहें। Thank you for watching. Have a good day.